नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb की इस वीडियो में हम आज जानने और समझने की कोशिश करने वाले हैं कि अगर आपके सर में दर्द रहने की समस्या हर रोज़ की बात हो गई है तो आपका सर दर्द किस चीज़ की तरफ इशारा कर रहा है। समझने की कोशिश करेंगे कि सर दर्द जब अलग-अलग हिस्सों में होता है तो फिर उसके क्या-क्या मायने हैं, सर के किस पोर्शन में दर्द हो रहा है, वो कौन सा माइग्रेन है, कब चश्मे की वजह से दर्द हो रहा है और कब साइनस की दिक्कत जो है वो हो सकती है। और सवालों के जवाब देने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉ. अभिषेक, जो कि बिहार के सबसे जाने माने न्यूरोलॉजिस्ट यानी कि मस्तिष्क रोग विशेषज्ञों में से एक हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। डॉक्टर साहब, हेडेक्स को लेकर लोगों को बहुत कंफ्यूजन होता है, सर के अलग-अलग हिस्सों में होने वाले हेडेक्स के बीच में लोग फ़र्क नहीं समझ पाते हैं, तो क्या फ़र्क है, कैसे समझा जाए?
इसमें देखिए, जब भी सर दर्द को यदि समझना है, कॉमन लोगों को समझना है, तो इसको हमेशा दो तरह से समझना होगा। जो हम लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं पेशेंट्स के लिए, नस का दर्द हो रहा है या फिर सर में कोई प्रॉब्लम है जिसके कारण दर्द हो रहा है। सर में जो प्रॉब्लम वाले बिल्कुल कैटेगरी अलग है, ब्रेन में ट्यूमर हो, ब्रेन में इन्फेक्शन हो, किसी तरह के ब्रेन में गांठ बनी हुई हो, पस बना हुआ हो ब्रेन में, ये सर दर्द बिल्कुल अलग होते हैं। उनमें सर दर्द होगा, सर दर्द के साथ आपको कोई और प्रॉब्लम होगा, जैसे किसी हाथ पैर में कमजोरी हो, मुंह का टेढ़ा होना, आवाज़ का लड़खड़ाना। तो उसको समझने की ज़रूरत है कि ब्रेन में, आपके सर में कोई चीज़ आ गई है जिसके कारण वो प्रेशर बना रहा है ब्रेन में और दर्द हो रहा है। दूसरा जो सबसे कॉमन चीज़ है वो है आपका सर दर्द। जो रोज़ाना के सर दर्द हम लोग देखते हैं उसमें चार पांच चीज़ें हैं जो हमें जानने की ज़रूरत है। सबसे पहला और सबसे कॉमन है माइग्रेन। माइग्रेन का सर दर्द कुछ लोग ज़रूर अधकपारी कहते हैं इसको कि आधे सर में होता है, किसी भी साइड, राइट साइड या लेफ्ट साइड पर। ये आधे सर में भी होता है, पूरे सर में भी होता है, जगह अपना बदलता रहता है। इसके साथ साथ माइग्रेन के जो कुछ कैरेक्टर हैं वो मैं बता देने की कोशिश करता हूँ। थ्रॉबिंग हेडेक होता है, लगता है कोई टन टन सा चल रहा हो, हथौड़ा मार रहा हो, उल्टी जैसा मन करता है, जिसको लोग कहते हैं कि गैस बन रहा है और गैस सर के पे चढ़ रहा है। तीसरा जो माइग्रेन में होता है फोटोफोबिया, फोनोफोबिया होता है, तेज लाइट, बहुत तेज साउंड से दिक्कत लगती है और एक बार यदि किसी भी तरह से नींद आ जाए तो पेशेंट को आराम मिल जाता है। बहुत लोगों को उल्टियाँ हो जाती हैं तो आराम मिल जाता है। बहुत लोग फास्टिंग करते हैं तो सर दर्द होने लगता है, धूप में निकलते हैं तो सर दर्द होने लगता है। ये सब जनरली माइग्रेनस हेडेक होते हैं। आपको पहचानने की ज़रूरत है कि मेरा कौन सा ट्रिगर फैक्टर है। किसी को खट्टा खाने से होता है, किसी को चीज़ खाने से होता है, किसी को पनीर खाने से होता है। तो ऐसा नहीं है कि सबको सब कुछ बंद कर देना है खाने के लिए, आपको पहचानने की ज़रूरत है कि किस चीज़ से ये ट्रिगर कर रहा है। दूसरा जो कॉमन सर दर्द है टेंशन टाइप हेडेक, जो टेंशन के कारण, डिप्रेशन के कारण, हर किसी के घर में कुछ कलह चल रहा हो, कुछ किसी चीज़ के लिए टेंशन हो, नौकरी का टेंशन हो, तो वो धीरे धीरे सर दर्द होने लगता है। और इस ग्रुप में जनरली आजकल छोटे बच्चे भी आने लग गए हैं, पढ़ाई का प्रेशर हो रहा है, एग्ज़ाम का प्रेशर हो रहा है, महिलाएं हैं घर में, घर में लड़ाई चल रही हो, पैसे की दिक्कत हो, उसके कारण मानसिक तनाव हो तो सर दर्द होगा। Tension type headache generally throbbing नहीं होते हैं, कांस्टेंट पेन रहता है, माइल्ड टू मॉडरेट हेडेक होगा, मतलब हल्का होगा या हल्का तेज होगा, बहुत ज़्यादा तेज कभी नहीं होगा। सर भारी भारी 24 घंटे लगा रहेगा, मोस्टली आगे के साइड होगा या पूरा सर में रहेगा। उल्टी वगैरह उसमें बिल्कुल नहीं होगा, नींद की दिक्कत होगी। और जब भी आप पेशेंट अपने आप में आप सवाल उनसे करेंगे तो उन वो कहेंगे कि हमें तनाव है, हमें थोड़ा सा मन उदास रहता है, जब बाहर पार्क में जाते हैं, घूमने जाते हैं तो अच्छा लगता है। तीसरा जो कॉमन सर दर्द है, एक ऑफिस टाइप हेडेक होता है। दिन भर काम करने गए ऑफिस में तो उस समय पे आपको सर दर्द होने लगेगा, वो भी सर के अगले हिस्से में जनरली ज़्यादा होते हैं। और सैटरडे संडे जैसे ही आपको छुट्टियां मिलेंगी, बाहर कहीं आप छुट्टियां मनाने के लिए जाएंगे, आपका सर दर्द वो ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा कुछ कुछ रेयर सर दर्द हैं, जैसे क्लस्टर टाइप हेडेक होते हैं। क्लस्टर हेडेक जनरली मेल्स को होते हैं, फीमेल में बहुत रेयर है। आधे सर में ही होता है पर एक ही साइड होता है, वो साइड नहीं बदलता है। जैसे यदि दाईं तरफ हो रहा है तो दाईं तरफ ही होगा। टाइम उसका फिक्स होता है, मोस्टली रात में होते हैं। आप सो गए, सोने के बाद अचानक 12-1 बजे नींद खुली, केवल एक तरफ सर दर्द हो रहा है, आँखों आँख लाल हो जाता है, आँख से पानी गिर रहा है, उसी तरफ का नाक भी बंद हो रहा है, और रोज़ उसी समय 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे के आसपास आएगा, आधे घंटे 45 मिनट रहेगा और सर दर्द चला जाएगा। ऑल्दो ये सब सर दर्द बहुत रेयर है, उतना कॉमन नहीं है कि कॉमन सोसाइटी में हर दिन आपको कोई एक मरीज़ मिल जाएंगे देखने के लिए, लेकिन हाँ, ये क्लस्टर हेडेक पता होना चाहिए। ये माइग्रेन से अलग है, एक ही तरफ होता है, आधा तरफ, आधा सर में ही हो रहा है, पर ये माइग्रेनस हेडेक नहीं है। उसको पहचानने की ज़रूरत है कि समय इसका फिक्स है, ड्यूरेशन आधा घंटा 45 मिनट होगा, लड़का लोग को ज़्यादा होगा, और इसमें आँख लाल होना, आँख से पानी या नाक बंद होना होगा। इसके अलावे बहुत रेयर सरदर्द सब हैं, जैसे कि साइनोसाइटिस के कारण सरदर्द होना रेयर नहीं है, ये तो कॉमन है, पर जनरली न्यूरोलॉजिस्ट का रोल नहीं है। आँख में पा, पावर के प्रॉब्लम के कारण सरदर्द हो रहा है। रेयर वाले ट्राइजेमिनल नर्व के प्रॉब्लम के कारण होते हैं, ऑटोनमिक केफेल्जिया होता है। ये सब नॉर्मल लोगों को जानने की ज़रूरत है। आप सिर्फ जाने माइग्रेन, टेंशन टाइप हेडेक या डिप्रेशन से related headache, cluster headache, sinusitis के कारण हेडेक जो अगले पोर्शन में होगा, आंख में पावर चेक करा, पावर की गड़बड़ी के कारण हेडेक, और बाकी जो मैंने सेकेंडरी हेडेक बताए वो।
जी।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। और साथ ही साथ इस वीडियो के बाद अब आप अगर सर दर्द से परेशान होते हैं तो आप इस ये चीज़ समझ पाएंगे कि आपके सर दर्द के पीछे का कारण क्या है और आपको डॉक्टर से मुलाकात कब कर लेनी चाहिए। ऐसी अन्य वीडियोस के लिए आप Doctor Saheb के साथ बने रहें। बहुत जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में ऐसे ही किसी आपके सवालों के जवाब के एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में या मेल बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।